Hello Hello this video is sponsored by video editing software Filmora और ये software mac और windows दोनों में compatible है और अगर आप कोई बड़िया सा अपने video editing के लिए software ढूड़रे हैं तो एक बार Filmora पे नजर जरूर डाले ये बहुत लाजवाब है इसके features दिखाता हूँ ये देखिए ये मैंने text animation वाला feature बनाया है भूकासान प्रेजेंट्स ये देखिए कैसे आया है कितने स्टाइल्स आया है अभी दिखाता हूँ दुबारा ये देखिए ऐसे ही बहुत सारे स्टाइल्स अल्रेडी इसकी लाइबरेरी में है जो आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते है इसके बाद आपको ये ट्रांजिशन दिखाता हूँ एक सीन से जब आप दूसरे सीन में जाते हैं तो आप इफेक्स डाल सकते हैं इसमें दिखाता हूँ ये देखिए ये पेपर मुड़ा ये पेपर मुड़ के नेक्स सीन आया ऐसे ही बहुत सारे इसमें इफेक्ट्स हैं जो आप अपने वीडियो में यूज करके उसको बहुत खूबसूरत बना सकते हैं इस software में music library है और बहुत सारे music हैं जो कि आप अपने वीडियो में यूज करके उसको और लाजवाप बना सकते हैं attractive बना सकते हैं और उसके बाद यह है filters आप यह देखिए यह मैंने फिल्टर यूज करके अपने color वाले वीडियो को black and white कर लिया है ऐसे ही बहुत सारे filters हैं जो आप अपनी requirement के साथ से colors वगेरा यूज कर सकते हैं उसके बाद यह देखिए यह मैंने आपको effect दिखाता हूँ जैसे आपने बड़े-बड़े music वीडियो में देखा होगा उपर और नीचे screen कटी होती है जी देखिए यह सामने आपके कटी है ऐसे ही आपको लगेगा कि आपने एक बहुत high class video बनाया है यह effect इसमें है और आप इसको यूज कर सकते हैं यह तो बस गिंती के मैंने बताए और इसमें features की तो भाई यह देखो लिस्ट देखिए कितने बड़ी है मलग green screen वाला option भी है कि आप green परदा यूज करते हैं इसके इलावा जोन से ऐसे ऐसे features हैं जो आपके वीडियो को world class बना देंगे pricing के मामले में बहुत normal है और description में आपको इसकी सारी details मिल जाएंगी hello hello video देखने वालो जब से मैंने महा बटूरा डाला है तब से काफी मेरे पास messages आये हैं कि यार यह बड़ा इतना भटूरा तो बड़ा मुश्किल है खाना कोई normal भटूरा बताओ तो लोगों की यही demand पर मैं आज आपको ऐसे ही एक भटूरे की दुकान पर लेके जा रहा हूं यह ऐसे भटूरे हैं जहां पर मैं जाना खुद पसंद करता हूं काफी सालों से जा रहा हूं अब तो काफी gap हो गया है नहीं गया तो इस वीडियो को बनाने के लिए मैं specially वहां जा रहा हूं और जो यह भटूरे हैं इस आर बेस्ट इन देली मला अगर दिली के पांच का नाम उन लिस्ट में आएगा तो जयारा टाइम बेस्ट नी करते चलते हैं बटूरे खाने लेस्ट को कर दो कर दो कर दो कर दो तो दोस्तों मैं आपको ले आया हूँ CL कॉनर जो की मोती नगर में है बिल्कुल मेट्रो स्टेशन से वॉकिंग डिस्टंस गेट नमबर वन से डिस्क्रिप्शन में आपको एड्रेस मिल जाएगा तो यहां देखें यहां छोले भटूरे मिलते हैं छोले चावल है पालक पनीर है और लस्टी है और मैं आपको इनकी लोकेशन समझा देता हूँ यह देखे यह देखे यह पनीर की फिलिंग है यह देखिए यह पनीर की फिलिंग है कि यह आपको भीया का स्टाइल दिखाता हूं यह अभी देखना चक्री गुमाएंगे यह कुमारी चक्री और अब एक और चक्री गुमने वाली है यह अब अब आए उन्सली बोलू मैं यहां सिरफ एक पीस बढूरा का खाने आया था कि मैं कहीं और आगे भी जाने वाला हूं वीडियो बनाने के लिए यह बढूरे देखके भाई मेरा मन बदल गया है और मैं फुल प्लेट खाने वाला हूं प्लेट मतलब टू पीसेज तो चलिए अब यह बढूरे त्यार होगे मेरे टेबल पर सब्सक्राइब होगे आजो और यह देखिए यह है छोले आलू और इसमें पालक मिक्स है और लीजिए बढूरे भी आगे वाह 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 और नसी मंगाई है मैंने यह देखिए बटूरा रिखाता हूँ आपको वाह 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 रहना शाइनिंग सन एकड़न ब्राउन मजा आगया वाह वाह समें और यह चोले इसमें पालक की सब्सक्राइब अगे मिक्स है आमकचार चक्णी प्यार्च और यह है लसी लसी 50 की बटूरे 70 आपको ये छोले मैं closely दिखाता हूँ आप दिखिए इसमें थोड़ा सा आपको ग्रीन ग्रीन सा फील हो रहा होगा ये देखिए ये ग्रीन है तो ये बेसिकली इसमें पालक जो ये बनाते हैं पालक मिक्स की गई है छोले के अंदर अपर ये दिखा ही चुका हूँ चत्नी प्याज अचार है और ये देखिए लस्टी दिखाता हूँ वह भभाई। एक बात बताउँ ये लस्टीको मैं मिक्स कर रहा हूं और मेरी ताकट लग रही है आप यह देखिए यह देखिए यह यह देखिए कितनी ठिक है और पूरी मुझे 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 पावर लगानी पड़ी उसको मिक्स करने के लिए और यह बटूरे वावई आज तो मस्त वाला अनन दाने वाला है प्राइजिस मैंने बता दिया है पटूरे छोले 70 के और लसी 50 को चलिए फस्पाइट लेते है लग तो बटूरे ट्राय कर रहा हूं टिकते हैं कैसा है अई गई अंभी चलो ची वाव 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 यह एक बाइट और बनती है पटा पटूरे चीर्स सच्ची बोलू मुझे उमीर नहीं थी कि लसी इतनी स्वाध होगी इतनी बढ़िया लसी पिये बहुत जमाने इतनी थिक और इतना बढ़िया टेस्ट मीठा तेज है लेकिन आसम लसी है और यह सामने देखिए अंगल चल पड़े हैं और मैं यह वीडियो भी बनाता रहे हैं और यह देखे खाली हो गया सामने से इस इस लाइफ ऑफ फूड ब्लॉगर हम रिकॉर्ड करते रहे और सामने वाले खा के चल पीती है लसी को मेरी दरों से जिंदाबाद कि बात करूं पनीर की फिलिंग बहुत नॉमल है पनीर का फ्लेवर अच्छा आ रहा ऐसा नहीं है कि पनीर ओवर पावर कर रहा उसको छोले मसाले तेज हैं वालक में पूरे मसाले कम हैं इसकी वज़त से जो छोलो में मसाले तेज और मिर्च बगरा है वो उसको बैलन्स कर तो ओवराल यह भी एक तम फुल-on आइटम है अटूरे खाके तो भाई एक तम मज़ा आ गया काफी टाइम बाद आया था सी एल कॉनर उमीद थी कि पता नहीं कैसा होगा अच्छा होगा बुरा होगा लेकिन फुल-on पैसा वसूल मेरी तरफ से 100% रिकमेंडेशन है इस बाई बाई